नमस्कार आप देख रहे हैं आर्पेडी न्यूज चैनल खीमसर पंचैस समेती की गराम सेवा सहकारी समेती लिम्टेड नागरी के वर्तमान अध्यक्स डूंगर राम सहर्न से आरपेडी न्यूज टीम ने खास मुदाकात कर बाचीत की बाचीत में अध्यक्स ने बताया कि कोप्रेटी सुसाइटी में किसानों को मिलने वाला रिन काफी कम हैं कास्तकारों की साख सिमा को बढ़ाना चाहिए साथ ही अध्यक्स ने किसानों से अपील करते हुए कहा की ज़्यादा से ज़्यादा किसान जेवी खेती की और ध्यान दे तो आईए जानते हैं समवादाता सुनिल खिची के साथ खास मुलाकात में अध्यक्स डूंगर राम सहरन की विचारों को नमस्कार मैं समिल खिची और आप देख रहे हैं और आज हमारी टीम पहुची है ग्राम सेवा सेकरिस्मिति नागडी पंचैस्मिति खीमसर जिला नागोर के अंदर विशेस तोर से यहांके जनता ने जो अध्यक्स बद पर वराजमान किया है मारसाद आरपडी न्यूज चैनल के मादियम से जुड़े हुए हैं डूंगर राम जी सहरन उनसे खास मुलाकात के अंदर बात चीत करते हैं कि किन मुद्दों को लेकर यहांके जनता ने यहांके किसानों ने आपको जो अधक्र पर वराजमान किया है तो कैसा मैसूस कररे और बात करते हैं यहांके मुद्दों के बारे में तो क्या मुद्दे हैं क्या आजेंडे हैं और क्या सूसाइटी के परतिसमस्य हैं सार पहले तो आर्पीडी नीज में सुनिल खिची की तरफ साब को बहुत स्वागत हो साब सबसे पहले तिया है कि अपने देश नई साल का देशवास्यों पूरे भार्दवर्श के टाज़तान के किसान के सब को आर्दिक बदाई देता हूँ अच्छा इसके आगे आप तो पी है हमारे यहां की समस्या पहले तो एक सबसे बड़ी किसान की है वो तो खार्दवीज की है हमारे यहां पहले तो आता था खार्दवीज लोन भी देते थे खार्दवीज में लेकिन उसके बाद में क्या पता नहीं बंदो गया आज सबसे तो नागवर जाओ या और दूज दूज जगे जाओ बटकना पड़ता है टाइम पर नहीं में पर अच्छा एक तो वह समस्या है एक दूसरी समस्या है कि अमारा जो बहुन बना हुआ है बीलिंग बना हुआ है जो साइटी का वह कापी समय से बना हुआ है वह बिल्कुल कMichael on off we can go sex and her sister UK आपज uda मांग करेंगे है के किशान करें किशान के कोई के फाइदा और मिले, तो उससे क्या है किसान देखू, हमा तो किसान खेती का ही है, ज्यादा तर का, तो थोड़ा लोन मिले, किसान को सुजदा मिले, तो वो टाइम पर खाद भी ला सके, बीज भी ला सके, उनत किसम के बीज ला सके, वो आराम से खेती कर सके, तो उनत बीज मलब अपना D-A-P वगेरा मिले एक है किसानों के हम कोशीश कर भी रहे हैं और ये जो सरकारी है कोई कभी मिटिंग उती है तो जेवी काज का भी परचार करना मलब किसानों को मैनत कर रहे हैं समझा रहे हैं अपनी ये D-A-P है यूरिया है इन वोग और हम किसान तो समझती हैं कि बीमारी है क्यों कि कोई भी दान है गेश निबलता है चाइब आज रहे गउं है कोई भी है आज आज से मलब पहले पहले कि अन्याज की तुलना करें तो आज कुछ नहीं है पहले सर्व विमारilah की थी नहीं कि अन्याज सूद्णा याज अब आप गी को ले लो दूज को ले लो किसी चीज को ले लो सब आप चारा में है तो वही है रनाइट्रोजन का है वो है तो आज अपन चाहिए गीचे करवा लो चाहिए दूर्चे करवा लो उसमें पोईजन की मात्रा आएगी सर बातचीत करते हैं डी एपी है जैसे आपका जो गटा अपडेट चालते हो उसके अंदर डायमोन फास्वर्ट पोटेशियम नाइट्रोजे हैं जैसे डायमो होते हैं तो वो भी जमीन की सित्कों डमेज करते हैं और बीमारियों को लाने का पूरा संचलन करते हैं हमारे साथ जुड़े हुए हैं गेना राम जी सारण उन से भी बातचीत करते हैं कि सर आपके जो छित्र के किसान हैं उनको क्या समझे हैं उत्पन हो रही है और जब अटैस्मेंट हुए जब किसानों से तो किसानों की क्या मांगती और क्या उनकी उत्पन समझे हैं आ रही थी सर पहले तो आप पिटिंप बोड़ बोड़े हैं हमारा समझी यह किसानों का पहली बात यही खादवीज की वह है अब उसमें यही परशन है कि यहां मिलती नहीं इक को हाँ मिलती है और बिसे बात मिलती है वह एकदम शही तो मिलती है और वर्णिल चीज मिल जाती है वह पटिकना नहीं परता ना किसान एक दो मलंग यहां से वहां जाते है तो टेक्सी की रही है यह जो भी वहां लेके जाना कुड़ता है हर तरह से पैसे बीज़ादे हमारा और विशेश तोर से अधिक्सों से भी काफी मिले हैं तो सर बात चीता है यहां अधिक्सों के बहुत बड़ी प्रोब्लम है कि यहां जो लोनिंग है वह बहुत ज़दा कम है इसको बढ़ाने की पूरी मांग हैं कि कम से कम 10-20,000 देते हैं 30,000 देते हैं उनसे क्या होता है जो किसान वहां से आते घर पर वो गरेलू मलब खर्च में पूरा नहीं हो पाते हैं फिर अब क्या तो अनास लावे वह बीज लावे क्या खात लावे क्या मलब वानों के लिए डीजल भी बरवाना पड़ता है हर तर तो इसमें बटकना करना कभी यह कभी और सर बातचीत करते हैं सुसाइटियों के अंदर सर जो भी जिसे आजकल के अपनी सुसाइटिया है वह कापी परसेंट है जो खतम होती जा रही है क्योंकि जो सिकारता है वाग की वैसे तो यह गठन करने का पीच्छे का मकसद बहुत अच्छा था कि छोटे किसानों को उबहाएं जाएं किसको समए समय पर छाज भी दी जाए और समय समय पर कृषि यंदर दियी जाए कि छोटे किसान ने इसको लेंज़् पे लेकर अपनी बॉइकर्स के अनोरह करते तो सर बात कर तो सर बात करते हैं आपको आर्पीडी न्यूज चनल के माधिम से पुरा देश देख रहा है नो वर्स है जो आपके क्या कहना चाहते हो किसानों को और देश वासे किसानों को यह कहना चाहते हैं कि आगे के लिए जो यह कीड़ना से खेना इसको कम करके आप यह जैविक हाथ उपयोग में ले देशी खाथ देशी खाथ इससे मलब प्यदावार भी आची होगी जमीन भी मलब खराब नहीं होगी इसलिए और अनाज अनाज अरतरे के साफ सुत्रे और सुद्ध हो जाएगा तो सर बात करते हैं आपके राजनीती प्रिच्चे के बारे में पहले को संक किसानों के साथ में हैं। हर तरह की मिलब सुईद होनी से ना वो बूंद बूंद से चाहिए के पुहारे हुआरे फिरी उनसे क्या थोड़ा सा ज्यादा फ़सल निर्मान में जो उसमें गोवर्मेंट के सॉलर प्लेट वालेट चल रही है ना वह वहनी चाहिए उसमें क्या किसान डिकी कार होता ना तो थोड़ा से चाहिए में सुईद मिल जाती है यह बात उस पर लो नौन की वह उस्ता होनी से हैं हमारे साथ जुड़े हुए थे डूंगर राम जी सारण विसेस तोर से ग्राम से सकारिस्मिती और विसेस और से उनका बोलना है कि किसी परकार का मुद्दाव किसानों के साथ ह परकार किसी दुड़ा है